चीख को इंग्लिश में क्या कहते हैं ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। चीख को इंग्लिश में आप स्क्रीम कह सकते हैं, S C R E A M scream. जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि तेज चीख खाली गली में गूंज उठी तो आप कह सकते हैं the loud scream echoed through the empty alley. The loud scream echoed through the empty alley. या अगर आप ये कहना चाहें कि मैंने दूसरे कमरे से चीख सुनी और देखने के लिए दौड़ा कि क्या हुआ है, तो आप कह सकते हैं I heard a scream from the another room and rushed to see what happened. I heard a scream from the other room and rushed to see what happened.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।